नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel AMIT GS CENTER में। दोस्तों, इस वीडियो में हम हिंदी के प्रैक्टिस सेट को हल करेंगे और अपने नॉलेज को अपडेट व इवेल्युएट करेंगे। ठीक है, कमेंट करके अपना स्कोर जरूर बताइएगा। दोस्तों, इस वीडियो का pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ फ्री pdf आपको मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि सामान्य ज्ञान के 1000 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का pdf download करना चाहते हैं तो उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा आपको पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, और अगर किसी को बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो मुझे कमेंट करें, मैं उसको फ्री में भी प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आज के पहले प्रश्न को देखते हैं। ठीक है, आज का जो पहला प्रश्न है वो है नवग्रह में कौन सा समास है। ठीक है, ऑप्शन है द्विगु समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास और कर्मधारय समास। ठीक है, तो नवग्रह में कौन सा समास है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है द्विगु समास। ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। जहाँ पर भी गणना की बात आती है वहाँ पर द्विगु समास होता है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है, भाषा के आधार पर भारतीय राज्यों की पुनः संरचना की गई थी। तो भाषा के आधार पर कब की गई थी राज्यों की पुनः संरचना, बताइए दोस्तों, मुझे कमेंट कीजिए। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, इसका जो राइट आंसर है वो है 1956 में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, य र ल व किस वर्ग के व्यंजन हैं? दोस्तों बताइए मुझे किस वर्ग के व्यंजन है ये। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो है अंतस्थ। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है। ठीक है, आपको बताना, इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको समझाया था। ठीक है, तो हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है मुझे कमेंट करके बताइए। ठीक, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी 11 स्वर हैं। ठीक है, तो हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी है, 11 है। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। ठीक है, हमें शुद्ध वर्तनी यहाँ पे चयन करके बताना है कि क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जो शुद्ध वर्तनी है इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर ए तरुण। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, इत्यादि का सही संधि विच्छेद है। ठीक है, तो इत्यादि का सही संधि विच्छेद हमको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वो है इति धन आदि। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, विश्वामित्र का सही संधि विच्छेद क्या है? हमको यहाँ पर संधि विच्छेद बताना है किसका, विश्वामित्र का। ठीक है, जल्दी जल्दी बताइए मुझे कमेंट करके। दोस्तों अगर आप ऑप्शन नंबर डी के साथ में तो बिल्कुल करेक्ट हैं, ठीक है, विश्व प्लस अमित्र, या कह सकते हैं कि विश्वधन अमित्र, ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? ठीक है, तो यहाँ पर देखिए लेखक लिखा है, ठीक है, ये है ना लेखक, ठीक है, और लास्ट में क्या है, क है, ठीक है। तो जहाँ पर अब देखिए लेख भी अपने आप में एक शब्द है और लास्ट में एक क लग गया है, तो जहाँ पर भी अंत में कोई शब्द लगा हो या फिर कोई वर्ड लगा हो तो और एक नया अर्थ दे रहा हो तो वहाँ पर क्या होता है, प्रत्यय लगा होता है। प्रत्यय क्या है यहाँ पे देखिए क लगा हुआ है, ठीक है, क्या लगा हुआ है, क लगा हुआ है। वैसे तो लेख क्या हो गया, लिखना, लिखा हुआ कोई चीज़ है तो उसको हम बोलेंगे लेख, ठीक है, और क लगा दिया तो उसको लिखने वाला हो गया, ठीक है, तो एक नया शब्द बन गया और इसका नया अर्थ भी निकल के आ रहा है, ठीक है। तो लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है, क लगा हुआ है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रतिकूल शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त है? ठीक है, तो जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए मुझे दोस्तों कि प्रतिकूल शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त है, ठीक है, थोड़ा सा टाइम ले लीजिए, मुझे टाइप करके यहाँ पे बताइए। तो दोस्तों अगर आप लोग ऑप्शन नंबर डी के साथ में हैं यानी कि प्रति के साथ में है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो प्रतिकूल शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयुक्त है, तो यहाँ पर जो उपसर्ग लगा है वो प्रति लगा है, ठीक है। उपसर्ग जो है पहले लगता है किसी शब्द के शुरुआत में, जैसे यहाँ पे प्रति लगा है, यहाँ पे कुल लगा है, ठीक है, तो प्रतिकूल बन गया। ओके, चलिए अगला प्रश्न है, चतुर्भुज में कौन सा समास है? तो यहाँ पे हमको बताना है कौन सा समास है चतुर्भुज में, ठीक है। चतुर्भुज, यहाँ पर अगर हम बात करें चतुर्भुज, तो वैसे तो ये यहाँ पर गणना वाला भी देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे लग रहा है कि कुछ गणना भी है, लेकिन गणना के साथ साथ एक चीज़ और देखने को मिल रहा है, एक और अर्थ निकल के आ रहा है चतुर्भुज में, ठीक है। चतुर्भुज मतलब चार भुजा वाले कौन थे, तो विष्णु भगवान थे, ठीक है। तो ये जहाँ पर इस तरीके की चीज़ें आपको देखने को मिले, जहाँ पर भगवानों के बारे में बताया जाए, ठीक है, तो जिस शब्द से पता चले कि ये भगवान के लिए प्रयुक्त किया गया है, ठीक है, चतुर्भुज का प्रयोग भगवान के लिए ही प्रयोग किया जाता है, ठीक है, तो वहाँ पर हमेशा बहुव्रीहि समास होगा, ठीक है, याद रखिएगा हमेशा बहुव्रीहि समास होगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, पाप पुण्य में कौन सा समास है, ठीक है। तो यहाँ पे पाप पुण्य में हमको बताना है कौन सा समास है, तो जहाँ पर भी यहाँ पे योजक चिन्ह लगना भूल गया है, ठीक है, तो इसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जहाँ पे भी आपको मिले पाप पुण्य, माता पिता, ठीक है, माता और पिता, इस तरीके से लिखा होता है ना। तो जहाँ पर भी आपको योजक चिन्ह देखने को मिले वहाँ पे आंख बंद करके आप लोग द्वंद्व समास को टिक कर दिया करिएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अपील शब्द है, ठीक है, आपने बहुत बार सुना होगा कि हाई कोर्ट के अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट में हमने अपील कर दिया है, ठीक है। तो अपील शब्द जो है, ठीक है, अपील शब्द जो है ये आ, कैसा शब्द है? तत्सम शब्द है, तद्भव शब्द है, देशज शब्द है, विदेशज शब्द है, कौन सा शब्द है, ठीक है, आपको बताना है। चलिए कमेंट करके मुझे जल्दी से बताइए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। वीडियो लाइक कर देते हैं तो हमको मोटिवेशन मिलता है ताकि आप सभी लोगों को हम लोग अच्छे से पढ़ा सकें, ठीक है। तो लाइक कर दीजिए फटाफट करके और शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है विदेशज, ठीक है। क्या है? विदेशज यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। भारतीय शब्द का बहुवचन है, ठीक है, हमको यहाँ पर बताना है कि भारतीय शब्द का बहुवचन क्या होगा, ठीक है। तो कई बार एग्जाम में पूछ लेता है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन वाला है। सभी देखिए यहाँ पे शब्द एक जैसे लग रहे हैं, ठीक है, कैसे लग रहे हैं? एक जैसे ही, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? भारतीयों होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। भाववाचक संज्ञा है, ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही होगा दोस्तों? तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि भाववाचक संज्ञा वहाँ होती है जहाँ पर हम किसी की एज की बात करते हैं, ठीक है, किसी के सुंदरता की बात करते हैं या फिर आ, किसी की आयु की बात करते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है? भाववाचक संज्ञा होता है। तो यहाँ पर भी देखो लड़कपन जो है यहाँ पर बचपन की बात की गई है, बचपन शब्द भी अपने आप में भाववाचक संज्ञा है। तो यहाँ पे लड़कपन है, लड़कपन भी अपने आप में भाववाचक संज्ञा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। रंगभूमि उपन्यास के लेखक कौन है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये जो प्रश्न है इसका उत्तर आप सभी लोगों को ज़रूर पता होगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसलिए मैंने इसको शामिल किया है। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो रंगभूमि उपन्यास के लेखक कौन है? फटाफट कमेंट करके मुझे बताइए इसके उपन्यास के लेखक कौन है, इस उपन्यास के रंगभूमि उपन्यास के लेखक कौन है। तो अगर आप ऑप्शन नंबर बी के साथ में तो बिल्कुल करेक्ट हैं, ठीक है, प्रेमचंद। अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? हमको अब इसमें से छांट के बताना है कि जातिवाचक संज्ञा नहीं है। देखिए जवान, जवान मतलब जो आर्मी वाले जवान हो गए, एसएसबी के जवान हो गए, तो वहाँ यहाँ पे ये बात की गई है। समूह यहाँ पर मतलब कि एक जाति को दर्शाता है ना जवान, ठीक है। और सुंदर, बालक, ठीक है, बालक भी क्या है, ये भी एक जातिवाचक संज्ञा हो गया, ठीक है। और मनुष्य भी एक जातिवाचक संज्ञा हो गया हो गया यहाँ पर, ठीक है। तो सुंदर अगर की बात करें हम लोग, सुंदर शब्द जो है ये जातिवाचक संज्ञा नहीं है। ये कैसा शब्द, कैसा शब्द है, तो ये भाववाचक शब्द है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा कि जातिवाचक संज्ञा नहीं है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, मृगेंद्र का पर्यायवाची शब्द नहीं है, सॉरी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको बताना है कि मृगेंद्र का पर्यायवाची शब्द क्या है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए शार्दुल, ओके। चलिए अगला प्रश्न है, घोड़ा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। अब यहाँ पे देखिए तीन तो घोड़ा के पर्यायवाची शब्द होंगे ही होंगे, एक नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये देखिए अश्व आपको पता ही है कि घोड़ा का पर्यायवाची शब्द है, घोटक ये भी अश्व का पर्यायवाची शब्द है, ठीक है। हय भी अश्व का पर्यायवाची शब्द है, ठीक है। किसका, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट नहीं है, ठीक है, मतलब करेक्ट है, घोड़ा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, सही विलोम शब्द चुनिए, ठीक है। मानव का हमको बताना है यहाँ पर विलोम शब्द, तो मानव का विलोम शब्द क्या होगा, दानव है, दैत्य है, राक्षस है, पुरुष है, तो इसका विलोम शब्द क्या होगा। तो देखिए ये यहाँ पर आ, बाकी तीन जो हैं सिमिलर हैं, एक दो एक जैसे लग रहे हैं, लेकिन इसमें भी सबसे जो बेस्ट होगा, सबसे बेस्ट ऑप्शन उसको चुना जाता है। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन जो है मानव का जो विलोम शब्द है वो दानव है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, शाश्वत शब्द का विलोम क्या है, ठीक है, या यहाँ पे प्रश्न लिखा है शाश्वत का विलोम शब्द है, ठीक है। ऑप्शन है सदैव, अनश्वर, नश्वर और रहस्यमय, ठीक है। तो शाश्वत का विलोम शब्द क्या होता है, तो नश्वर होता है, ठीक है। शाश्वत का मतलब होता है कि जो कभी न मरे, ठीक है, हमेशा हमेशा, है ना। और इसका अगर विलोम की बात करेंगे तो नश्वर, नष्ट होने वाला, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, जो दूसरों के सहारे जीवित रहे उसको क्या कहेंगे, कौन सा उसके लिए शब्द प्रयोग करेंगे हम लोग। तो इसका जो राइट आंसर है वो है परोपजीवी, ठीक है। दोस्तों आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे, ठीक है।
एग्ज़ाम के बाद भी और एग्ज़ाम से पहले भी, ठीक है। एग्ज़ाम के बाद आपके बहुत सारे नोटिफिकेशन वगैरह आते रहते हैं, तो उसकी भी जानकारी आपको लगती रहेगी, ठीक है। चलिए फिलहाल इसका जो राइट आंसर है वो है परजीवी, परोपजीवी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, पुरुष व स्त्री का जोड़ा, ठीक है, क्या कहलाता है? पति पत्नी, युग्म, युगल और क्या कहलाएगा? इसका जो अप्रोप्रिएट, इसका जो एकदम सही सटीक जो आंसर होगा वो होगा दंपति, ठीक है। क्या कहलाता है? दंपति कहलाती है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, आँख का नीर ढल जाना का अर्थ है, क्या अर्थ होगा इसका? ऑप्शन है मरते समय आंसू, निर्लज्ज हो जाना, निरुत्साहित होना, निष्प्रभ होना, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है निर्लज्ज होना। ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अपने स्कोर मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। फिसल पड़े तो हर गंगे का अर्थ है, क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, एक साथ दो काम करना, ठीक है। चलिए अगला और लास्ट प्रश्न देखते हैं, क्योंकि आपको पता है कि हिंदी के 25 क्वेश्चंस आने हैं, तो PRACTICE SET भी आपके उसी के हिसाब से, सिलेबस के हिसाब से ही रखा गया है, ठीक है। तो लास्ट प्रश्न है, पंच परमेश्वर कहानी के लेखक हैं कौन है यहाँ पर, ठीक है, कौन है कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। फिलहाल मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप ऑप्शन नंबर बी के साथ में हैं तो बिल्कुल सही है, ठीक है। अगर आप प्रेमचंद्र को टिक करते हैं तो बिल्कुल आप सही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर बनता है प्रेमचंद्र बनता है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, ठीक है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।